किसी ने बड़ी कमाल की बात लिखी है कि खूबसूरत है आँखें तेरी, रात को जागना छोड़ दे, खुद ब खुद नींद आ जाएगी, तू मुझे सोचना छोड़ दे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से कक्षा 11 और 12 की पुस्तकों की जो हमने टेस्ट सीरीज प्रारंभ की है, आज उसका भाग है तीसरा। यानी कि इससे पहले दो वीडियो, दो टेस्ट ले चुके हैं, जिनमें प्रज्ञा प्रवाह का गद्य भाग और प्रज्ञा प्रवाह का जो पद्य भाग है उनका टेस्ट हो चुका है। किसी ने वो वीडियो, वो टेस्ट नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर आप 1st Grade Hindi कक्षा 11-12 बुक इस नाम से प्लेलिस्ट है, तो वहाँ जाकर दोनों वीडियो देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे जो अपनी पुस्तक है कक्षा 11 के अंदर कथाधारा। कथाधारा के अंदर जितने भी पाठ हैं उन सभी का ये टेस्ट है। वीडियो को लाइक कर दें और अभी सभी को शेयर कर दें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम जितने भी आपके ग्रुप हैं उनके अंदर, ताकि बाकी अन्य साथियों की मदद हो सके, वो भी चैनल से जुड़ सके। और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए ताकि कभी कभार नोटिफिकेशन नहीं मिले तो वहाँ पे भी आपको सूचना मिल जाए। Kavi Aadi Ganesh Hindi नाम से अपना टेलीग्राम चैनल है। शुरुआत करते हैं कथाधारा के प्रश्नों की। पहला है, हिंदी में प्रेमचंद द्वारा रचित प्रथम कहानी पंच परमेश्वर कब प्रकाशित हुई थी? 1915, 1916, 1917 या फिर 1918? बताएं। तो क्या होगा सही उत्तर? बी। प्रेमचंद की जो प्रथम कहानी थी पंच परमेश्वर, वो कब प्रकाशित हुई थी? 1916 के अंदर। अगला देखिए, वह बड़े घर की बेटी है तो हम भी कोई कुर्मी कहार नहीं है। लाल बिहारी के इस कथन में कौन सा मनोभाव व्यक्त हुआ है? अपनत्व का, अहम का, अकुलाहट का, ईर्ष्या का। तो कौन सा भाव यहाँ पर व्यक्त हुआ है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी, अहम का, कि वो ये है तो हम भी कुछ कम नहीं है। अगला देखिए, प्रेमचंद ने बड़े घर की बेटी कहानी में किसकी चर्चा की है? बेटी का माता-पिता के प्रति कर्तव्य की, बहू के कर्तव्य उसकी जिम्मेदारियों की, बेटी के कर्तव्य उसकी जिम्मेदारियों की, या फिर भाई भाई का आपसी प्रेम। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा तीन के अंदर? बी, बहू के कर्तव्य और उसकी जिम्मेदारियों की चर्चा हुई है। और टेस्ट कंप्लीट होने के बाद कमेंट करके बताइएगा किसके कितने प्रश्न सही हुए हैं। अगला देखिए, स्त्रियां गालियां सह लेती है, मार भी सह लेती है, पर प्रेमचंद के अनुसार क्या सहन नहीं कर पाती? यहाँ पर थोड़ा सा मिसटाइप हुआ है। पड़ोसी की निंदा, सास की निंदा, पति की निंदा या फिर अपने मायके की निंदा।
तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? डी, स्त्रियाँ जो अपने मायके की निंदा सहन नहीं कर पाती है। पांचवा देखिए, श्रीकंठ भूप सिंह के पास किस लिए गया था? नागरी प्रचारिणी का चंदा मांगने, अपने पिताजी की के किसी काम हेतु, आनंदी को देखने या फिर सभी। तो सही उत्तर क्या होगा पाँच के अंदर? ए, नागरी प्रचारिणी का चंदा मांगने गए थे वो। छठा देखिए, जैनेन्द्र के कहानी संग्रह के प्रकाशन वर्ष के संबंध में असंगत है। फांसी उन्नीस सौ उनतीस, वातायन 1930, एक रात 1934 और चिड़िया 1936। जो असंगत है वो बताइए। तो छठे के अंदर अपना असंगत है वो है डी। चिड़िया का जो प्रकाशन वर्ष है वो 1936 नहीं, वो है 1935। अगला देखिए, सुरबाला और मनोहर को निस्तब्ध और निर्निमेष में होकर कौन निहार रहा था? माँ, प्रकृति, गंगा या फिर लेखक। यहाँ पे थोड़ा सा और मिसटाइप हो गया है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा सात के अंदर? बी, प्रकृति निहार रही थी। आठवां देखिए, आठवां प्रश्न है, सूरी ओ सूर्या मैं मनोहर हूँ मनोहर मुझे मारती नहीं, वहाँ अब एक शून्य सा फैल गया, इसका क्या कारण था? खेद और ग्लानि, स्नेह, ऊब और निराशा या विरक्त। तो सही उत्तर क्या होगा? ए, खेद और ग्लानि। नौ नंबर देखिए, यह कुछ और भाव था, यह एक उल्लास था जो व्याज कोप का रूप धर रहा था। सुरबाला का यह कौन सा भाव था? बचपना, नारीत्व का भाव, अनन्य प्रेम का भाव, तिरस्कार का भाव। तो सही उत्तर क्या होगा नौ के अंदर अपना? बी, नारीत्व का भाव। दस नंबर देखिए, जैनेन्द्र कुमार की खेल कहानी का प्रमुख उद्देश्य है प्रकृति चित्रण, बाल क्रीड़ाओं का चित्रण, प्रेम की अभिव्यक्ति या फिर बाल मनोविज्ञान की अभिव्यक्ति। तो दस के अंदर सही उत्तर क्या हो जाएगा अपना? डी, बाल मनोविज्ञान की अभिव्यक्ति। अगला देखिए, निम्न में से अज्ञेय किसके संपादक रहे हैं? विशाल भारत, सैनिक, प्रतीक या फिर सभी।
तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? डी, सभी। विशाल भारत सैनिक प्रतीक सभी के आगे हैं जो संपादक रहे हैं। अगला देखिए, हम पड़ोसी की हिफाजत ना कर सके तो मुल्क की हिफाजत क्या खाक करेंगे, ये कथन किसका है? ज़ेबुनिसा, अताउल्ला खां, रफ़ीकुद्दीन या फिर देवेंद्र लाल। तो बारह के अंदर क्या उत्तर हो जाएगा? सी, रफ़ीकुद्दीन साहब। तेरह नंबर देखिए, क्या यह है आवाज़ भी लोगों में, क्या यह आवाज़ भी लोगों में फ़िरका परस्ती का जहर भरती होगी? यहाँ फ़िरका परस्ती का आशय है सांप्रदायिकता की भावना, देशभक्ति की भावना, आध्यात्मिक प्रेम की भावना या फिर विद्रोह की भावना। तो तेरह के अंदर सही उत्तर क्या हो जाएगा अपना? ए, फिरका परस्ती का अर्थ है सांप्रदायिकता की भावना। अगला है, हर कोई हर किसी को सुबह की नज़र से देखता है, प्रस्तुत कथन किसने किससे कहे? देवेंद्र लाल ने रफ़ीकुद्दीन से, रफ़ीकुद्दीन ने देवेंद्र लाल से, शेख अताउल्ला ने रफ़ीकुद्दीन से या फिर रफ़ीकुद्दीन ने अताउल्ला से। तो क्या हो जाएगा सही उत्तर अपना? ए, देवेंद्र लाल ने रफ़ीकुद्दीन से, सुबह की नज़र यानी शक की नज़र से। अगला देखिए, पंद्रह नंबर है, देवेंद्र लाल को खाने में जहर देकर किसने मारना चाहा? शेख अताउल्ला खान ने, आबिद मियाँ ने, ज़ेबुनिसा ने या फिर रफ़ीकुद्दीन ने? तो किसने मारना चाहा था? पंद्रह के अंदर हो जाएगा अपना ए, शेख अताउल्ला। सोलह नंबर है, उग्र जी का चॉकलेट नामक कहानी संग्रह कब प्रकाशित हुआ था? 1921, 1922, 23 या फिर 1924 बताएं। तो कब हुआ था? डी, 1924 के अंदर उग्र जी का चॉकलेट नामक कहानी संग्रह प्रकाशित हुआ था। अगला देखिए, विधाता द्वारा देशभक्त की आयु कितनी लिखी गई? 18, 19, 20 या फिर 21 वर्ष। तो कितनी आयु लिखी गई थी? सत्रह के अंदर सी, बीस वर्ष। अठारह देखिए, यह है मेरी कृति, यह मेरी कृति है, यह है मेरी विभूति, कथन किसका है? प्रजापति का, शिव का, ब्रह्माणी का, विष्णु का।
सही उत्तर ए, प्रजापति। उन्नीस नंबर देखिए, उस दिन स्वर्गलोक में आनंद का अपार पारावार रहा था। क्यों, किस वजह से रहा था? राजा इंद्र के स्वागत के लिए अप्सराओं के नृत्य का आयोजन होना था, या फिर देशभक्त की जवानी का अंतिम पाठ लिखा जाना था, या देशभक्त का स्वर्ग में स्वागत होने जा रहा था। तो सही उत्तर उन्नीस के अंदर अपना क्या होगा? सी, देशभक्त की जवानी का अंतिम पाठ लिखा जाना था। अगला देखिए, उग्र जी कलकत्ता से किस पत्र का संपादन किया करते थे? मतवाला, विशाल भारत, सैनिक, प्रतीक। क्या होगा बीस के अंदर उत्तर? ए, मतवाला। अगला देखिए इक्कीस नंबर, विश्वम्भरनाथ शर्मा कौशिक की प्रथम कहानी रक्षाबंधन कब प्रकाशित हुई? 1911, 13, 1915 या 16? तो इक्कीस के अंदर क्या सही उत्तर होगा? बी, 1913 में। बाईस नंबर प्रश्न है, रामजी दास क्या काम करते थे? ताई कहानी के आधार पर बताइए। आड़त का काम, कपड़े का व्यापार, जूतों की दुकान पर या फिर कलर का। तो बाईस के अंदर अपना सही उत्तर क्या हो जाएगा? ए, आड़त का काम करते थे। तेईस नंबर देखिए, बाबू साहब ने बच्चों के प्रति प्रेम की बात नितांत शुद्ध हृदय से कही थी, परंतु रामेश्वरी को क्या लगा? व्यंग्य की तीक्ष्ण गंध मालूम हुई, क्रोध की भावना महसूस हुई, क्षोभ का भाव महसूस हुआ या सभी? तो तेईस के अंदर सही उत्तर क्या हो जाएगा अपना? ए, व्यंग्य की तीक्ष्ण गंध मालूम हुई। चौबीस नंबर देखिए, कैसी प्यारी प्यारी बातें करता है, जी तो चाहता है उठाकर छाती से लगा लूं, यहाँ मनोहर को छाती से कौन लगा लेना चाहता है? बाबू रामजी दास, रामजी दास की पत्नी, मनोहर के पिता या मनोहर की माता। तो चौबीस में सही उत्तर क्या हो जाएगा अपना? बी, रामजी दास की पत्नी कौन थी बताइएगा। अगला है, अपने ताऊ को ही ले जा, मेरे ऊपर दया रख, इस पंक्ति में ताई का कौन सा मनोभाव प्रकट हुआ है? ईर्ष्या, रूखापन, दया या फिर क्रोध।
तो सही उत्तर क्या हो जाएगा 25 के अंदर अपना? बी, रूखापन का। 26 है, किस उपन्यास पर अमृतलाल नागर को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? शतरंज के मोहरे, सुहाग के नूपुर, अमृत और विष, सात घूंघट वाला मुखड़ा। तो 26 के अंदर सही उत्तर क्या हो जाएगा? सी, अमृत और विष पर। 27 नंबर है, एटम बम पाठ में कोबायाशी की आयु लगभग कितने वर्ष थी? 20, 22, 25 या फिर 30? 27 में सही उत्तर हो जाएगा सी, 25 वर्ष। 28 नंबर देखिए, छोटे भाई के भरण पोषण के लिए कोबायाशी को कितने वर्ष की उम्र में बुजुर्गों की तरह मर्द बनना पड़ा था? 10, 15, 12 या फिर 9? तो 28 के अंदर अपना सही उत्तर क्या हो जाएगा? कितने वर्ष की आयु में? ए, 10 वर्ष की आयु में। 29 देखिए, कोबायाशी का दिल तड़प उठा, उसका दिल क्यों तड़प उठा था? अपनी पत्नी को देखने के लिए, अपने बच्चे का मुख देखने के लिए, घर जाने के लिए या फिर भोजन के लिए। 29 में सही उत्तर होगा अपना बी, अपने बच्चे का मुख देखने के लिए उसका दिल है जो तड़प उठा था। 30 नंबर देखिए, क्यों नहीं बादशाह और वजीर हार मान लेते? क्या अपनी झूठी शान के लिए जापान को तबाह कर देंगे? ये कथन है कोबायाशी का, डॉक्टर सुजुकी का, नर्स का, घायल मरीज का। तो ये कथन किसका है? 30 के अंदर अपना सही उत्तर हो जाएगा बी, डॉक्टर सुजुकी का। 31 नंबर है, निम्न में से आचार्य चतुरसेन शास्त्री की कहानी संग्रह है, कौन कौन से हैं इन विकल्पों में से? तो सही उत्तर हो जाएगा 31 के अंदर ए, पहला विकल्प है, ये आचार्य चतुरसेन शास्त्री की कहानी संग्रह है। 32 में देखिए, राजकुमारी को कितने दिनों से अपने पिता का संदेश नहीं मिला था? 2 दिन से, 3 दिन से, 4 या फिर 5 दिन से। तो 32 के अंदर सही उत्तर क्या हो जाएगा? सी, 4 दिन से राजकुमारी को अपने पिता का संदेश नहीं मिला था। 33 देखिए, राजकुमारी ने मेजबान के रूप में कितनी मुट्ठी अन्न खाना तय किया? 1 मुट्ठी, 2 मुट्ठी, 3 मुट्ठी या फिर 4 मुट्ठी।
तैंतीस के अंदर सही उत्तर क्या हो जाएगा? ए, एक मुट्ठी। अगला देखिए, महाराज राजकुमारी तो पूजने लायक है, वे मनुष्य नहीं फरिश्ता है। ये कथन किसका है? राजपूत सैनिक, द्वारपाल, मलिक काफूर का या फिर अलाउद्दीन का? यहाँ पे थोड़ा सा मिसटाइप हो गया है। सही उत्तर क्या हो जाएगा? सी, मलिक काफूर का। अगला देखिए, राजकुमारी के सामने सबसे प्रमुख समस्या क्या थी? किले में पानी की कमी, किले में खाद्य सामग्री की कमी, सैनिकों की कमी या अस्त्र शस्त्रों की कमी। पैंतीस में सही उत्तर बी, खाद्य सामग्री की कमी। छत्तीस नंबर है, पिताजी दुर्ग की चिंता ना कीजिए, जब तक उसका एक एक पत, एक पत्थर पत्थर से मिला है उसकी रक्षा मैं करूँगी। इस कथन में राजकुमारी का कौन सा भाव व्यक्त हुआ है? घमंड, उत्साह, आत्मविश्वास, वीरता। सही उत्तर सी, आत्मविश्वास का। अगला देखिए सैंतीस, विश्वम्भरनाथ शर्मा की कहानी प्रदेश की रचना कब हुई थी? नौ, उन्नीस सौ ग्यारह, उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ पंद्रह। सही उत्तर सी, उन्नीस सौ बारह में। अड़तीस नंबर देखिए, किस कहानीकार ने नैतिक मान्यताओं के आधार पर अपने चरित्र खड़े किए हैं? जैनेन्द्र, प्रेमचंद, इलाचंद्र प्रसाद। सही उत्तर ए, जैनेन्द्र। अगला देखिए, सचेतन कहानी आंदोलन के प्रवर्तक हैं निर्मल वर्मा, श्रीकांत, महीप सिंह, गंगा प्रसाद विमल। सही उत्तर क्या होगा? सी, महीप सिंह। चालीस नंबर देखिए, अज्ञानी सावधान, हम शासकों के लाडले हैं, कथन किसका है? देशभक्त का, देशद्रोही का, मलिक काफूर का, कोई नहीं। सही उत्तर बी। तो शुक्रिया दोस्तों, ये थे कुछ विशेष प्रश्न। कितने प्रश्न सही हुए हैं आपके कमेंट करके बताइएगा, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करें और सभी मित्रों को शेयर करें। पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को दबा लें ताकि आने वाली वीडियोज़ की सूचना भी आपको मिलती रहे।